नमस्कार किसान साथियों, कृषि जानकारी यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त कपिल धाकड़। तो गेहूं की जो किस्मों से जुड़ी हुई अगली कड़ी में हम बात करने वाले हैं पूसा तेजस HI सत्यासी उनसाठ किस्म के बारे में, जिसे भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र इंदौर द्वारा सन 2016 में किसानों को हितों, किसानों के हितों को देखते हुए विकसित किया गया है। सन 2016 में इसे विकसित किया गया है और उसके ही आने वाले अगले एक दो सालों में किसानों के पास ये जो किस्म है ये पहुंची है। तो किसान भाइयों, अगर हम बात करें पूसा तेजस सत्यासी उनसाठ की, तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी उम्र की। उम्र के बाद उत्पादन, खासियत और धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे। तो उम्र से शुरुआत करते हैं। जो इसकी उम्र होती है वो 115 से 125 दिनों के आसपास की होती है। 115 से 125 दिनों में यह पककर तैयार हो जाती है। और दूसरी बात, इसके उत्पादन की हम बात करें, जैसा कि बताया गया है कृषि अनुसंधान केंद्र के द्वारा, तो इसका जो उत्पादन है वो पैंसठ से 80 क्विंटल प्रति हेक्टेयर के मान से देखा गया है। अब इसकी खासियत की बात करते हैं कि आखिरकार जो पूसा तेजस सत्यासी उनसाठ है, इसकी खासियत क्या है। तो इसका जो दाना है वो ज़्यादा चमकदार होता है, ज़्यादा कड़क होता है और साथ में अगर एक साथ एक हज़ार दानों को हम लेकर उनका वजन करें तो उन दानों का जो वजन है वो 50 से 60 ग्राम के आसपास होता है। तो किसान भाइयों, ये हुई बात उत्पादन की। उत्पादन के हम बात बाद हम बात करेंगे कि जो पूसा है, तेजस गेहूं है, इनमें पोषक तत्व कौन-कौन से पाए जाते हैं। तो इसमें iron, protein, vitamin A, zinc जैसे जितने भी पोषक तत्व हैं उनकी प्रचुरता होती है। और इनका जो उपयोग है ये रोटी, नूडल्स, पास्ता और मैक्रोनी जैसे खाद्य पदार्थ होते हैं वो बनाने के लिए उपयुक्त माने जाते हैं। तो किसान साथियों, अब बात करते हैं आखिरकार इनका जो बुआई का जो सही समय है वो कौन सा है। तो बुआई का सही समय पूसा तेजस का है 10 नवंबर से लेके 25 नवंबर के बीच में। आप इस बीच में कभी भी इनकी बुआई कर सकते हैं। दो पाँच दिन आज, दो पाँच दिन आगे पीछे हो सकते हैं। 30 नवंबर तक भी आप इसकी बुआई कर सकते हैं। और इसके बाद हम बात करें कि बीज दर कितनी होनी चाहिए और बुआई की विधि कौन सी होनी चाहिए। तो दो तरीके की बुआई विधि हम उपयोग करते हैं, एक सीड ड्रिल के द्वारा और दूसरी फोकल विधि या ब्रॉडकास्टिंग विधि। तो सीड ड्रिल विधि से अगर हम उपयोग करते हैं तो कतार से कतार की जो दूरी है वो 18 से 20 सेंटीमीटर हमें मेंटेन करनी है और उसमें जो बीज दर रहना है वो है 20 किलोग्राम से लेकर 25 किलोग्राम प्रति बीघा और हेक्टेयर के हिसाब से देखिए तो 110 से 125 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। और फोकल विधि जो ब्रॉडकास्टिंग विधि हम उपयोग करते हैं वो जो हमारा जो तरीका है उसके ऊपर निर्भर करता है, तो उसमें कुछ प्लस माइनस हो सकता है।
तो सा, किसान साथियों, अब हम बात करेंगे कि सिंचाई इसमें कितनी उपयुक्त है। तो अगर भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की हम बात करें, उनके अनुसार हम बात करें तो चार से पाँच सिंचाई इसकी उपयुक्त है। कहीं कहीं जो मिट्टी की जल धारण क्षमता अधिक होती है वहाँ कम सिंचाई में हो जाएंगे, और जहाँ मिट्टी की जल धारण क्षमता कम होती है वहाँ चार से छः सिंचाई के बीच में इनकी जो सिंचाई है वो उपयुक्त मानी जाती है। तो किसान साथियों, ये हुई बात सिंचाई की। सिंचाई के बाद हम बात करेंगे कि आवश्यक उर्वरक जो हैं ये कौन-कौन से इनमें ज़रूरत पड़ती हैं। तो सभी फसलों की तरह इनमें भी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश की आवश्यकता होती है। साथ में हम अगर देना चाहें तो हम इसमें जो उर्वरक हैं, मिक्स माइक्रोन्यूट्रिएंट वगैरह है, वो हम अपने हिसाब से दे सकते हैं, माइक्रोरजा दे सकते हैं, जिससे जो हमारा रूट स्ट्रक्चर है वो अच्छे से मजबूत हो पाए। और अब हम आखिरी और अंतिम बात करेंगे कि आखिरकार इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है और इसमें क्या खासियत है कि ये दूसरे गेहूं से भिन्न है। तो रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है इसमें गेरुआ रोग के प्रति थोड़ी रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो अधिक है। साथ में जो बंट रोग आता है उसके प्रति भी इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो अधिक है। बहुत सारे गेहूं में क्या होता है कि जब हम गेहूं पककर तैयार हो जाते हैं तब बालियों से जो गेहूं का जो दाना है, जो कण है, वो टूट कर गिर जाता है, मतलब बिखर जाता है या खिर जाता है। तो जो गेहूं खिरने वाली जो समस्या है, जो गेहूं का जो दाना पकने के बाद गिरता है, वो समस्या हमें पूसा तेजस में देखने को नहीं मिलेगी। मतलब पकने के बाद जो दाना है वो बाली से बिल्कुल सेपरेट नहीं होगा। और ये हार्वेस्टर हार्वेस्टर मशीन द्वारा काटने के लिए उपयुक्त माने जाते हैं। आप हार्वेस्टर मशीन के द्वारा इनकी कटाई कर सकते हैं। और अभी आप जो वीडियो में देख पा रहे हैं, इसकी जो रोपाई 20 नवंबर के आसपास हुई थी, आज इनकी जो उम्र है 80 दिन के आसपास की हो चुकी है। आज 10 फरवरी है, 10 फरवरी को उनकी उम्र 80 80 दिन के आसपास की हो चुकी है। 20 नवंबर के आसपास इनको लगाया था और चार सिंचाई इसमें हो चुकी हैं। ये पूसा तेजस ही है, वीडियो में आप जो देख पा रहे हैं। जो कल्लों की जो मात्रा है, जो कल्ले हैं, वो 10 से 12, मतलब जो फुटाव है प्रति पौधा 10 से 12 के आसपास देखा है, प्रति पौधे में 10 से 12 फुटाव देखें और सब में बालियां धीरे धीरे बन रही हैं। इसके बाद दो सिंचाई और होनी है, आने वाले एक से दो दिनों बाद इसमें दो एक सिंचाई और होगी और उसके बाद आने वाले 10 से 12 दिनों बाद फिर आखिरी अंतिम सिंचाई होने वाली है। तो किसान साथियों, ये हुई पूसा तेजस सत्यासी उनसाठ की बात। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि खेतीबाड़ी से जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारी हम आप तक लेकर आते हैं और भविष्य में भी लेकर आएंगे। तो किसान साथियों, धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।